साथियों नमस्कार, आपका एक बार फिर स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल innovative farmers में और मैं हूं आपका किसान दोस्त विजय। साथियों, जैसे पिछले एक वीडियो में हमने बात करी थी टेरेस गार्डनिंग के बारे में, तो उसी के संदर्भ में आज एक वीडियो है जिसमें हम बात करने वाले हैं टेरेस गार्डनिंग में स्ट्रॉबेरी की खेती के बारे में कि टेरेस गार्डनिंग में भी स्ट्रॉबेरी कैसे लगाई जा सकती है। तो भैया हमारे साथ में हैं, ये हमें बताएंगे इसके बारे में। तो भैया आपका नाम क्या, वो थोड़ा हमारे किसान भाइयों को।
युवराज।
तो आप ये जो टेरेस गार्डनिंग है इसमें कब से इसमें रुचि दिखा रहे हैं?
मैं जैसे मेरे ताऊ जी के साथ से ही करता आ रहा हूँ, मुझे तो दो तीन साल हो गए और मैं मतलब जब से करता आ रहा हूँ मेरे को तो इतनी खुशी होती है, बहुत ही अच्छा लगता है टेरेस गार्डनिंग करके।
जैसा अंकल जी ने हमें बताया था कि आपकी जो स्ट्रॉबेरी वाला जो ये पार्ट है इसमें काफ़ी अच्छी रुचि है, तो इसके बारे में बताइए कि कैसे आपने इसमें जो अपना काम किया है।
तो जी मैं स्ट्रॉबेरी लेके आया था, जैसे जो जहाँ से नर्सरी से लेके आए थे हम, पाँच छः स्ट्रॉबेरी के पौधे लेके आए थे। तो जैसे सर्दी के सीज़न के बाद ये मर जाते हैं, जैसे गर्मी का सीज़न आता है तो ये मरने लग जाते हैं। तो मैंने तीन प्लांट उसमें सेव कर लिए थे। तीन प्लांट सेव किए तो वो अगले साल ही, जैसे आपको उसको गर्मी में बचाना होता है, जो मार्च की गर्मी, जून की गर्मी होती है, उससे आपको बचाना होता है। अगर आपने वो तब बचा लिया तो मतलब समझिए आपके पौधे मल्टीप्लाई हो जाएंगे। तो जब आपका जून जुलाई का टाइम आता है, जब बारिशों का सीज़न आता है, तब इसमें रनर्स निकलने शुरू हो जाते हैं। रनर्स जैसे रस्सी की तरह होते हैं जो स्ट्रॉबेरी की जड़ में से निकल के आते हैं, और जब वो उसकी लेंथ थोड़ी हो जाती है दो तीन सेंटीमीटर की, तब उसके नई रूट बन जाती है। नई रूट बनने के साथ साथ उसमें थोड़े लीव्स डेवलप हो जाते हैं। तो आप उस रनर को दबा दीजिए, जैसे जो रूट्स बनी हुई हैं उसे मिट्टी में दबा दीजिए। उसके बाद जैसे ही वो रूट्स पकड़ लेगा, एक और रनर वहाँ से निकल आएगा। ऐसे ही पूरी चेन बन जाती है उनकी। और आप ये देख भी सकते हैं, ये ट्रे है, ये ट्रे है, ये पूरी भरी हुई है, ये अपने आप ही निकल निकल कर ये लग गई। फिर ऐसे ये मल्टीप्लाई होती जाती हैं। और जैसे जैसे पौधा ग्रोथ, फुल ग्रोथ ले लेता है तो उसके आप रनर को कट कर दीजिए और उसे रीशिफ्ट कर सकते हैं आप किसी भी पॉट में लगाना चाहते हैं जिसमें भी।
तो जैसे आपने जो इसमें लगा रखा है तो इसका आपने कल्चर कैसे तैयार किया उसके बारे में थोड़ा बताइए।
जो कल्चर जैसे हम कह सकते हैं वही और ही पौधों की तरह है, इसमें कुछ खास नहीं डालना। आपकी मिट्टी अगर आप छत पे हल्का रखना चाहते हैं तो उसमें कोकोपीट डाल दीजिए। और दोस्तों आप कोकोपीट को ऐसे मत सोचना हो कि उसमें न्यूट्रिशन है वो खाद बन जाएगी, नहीं, उसकी न्यूट्रिशन वैल्यू बिल्कुल ज़ीरो है। तो आपको खाद डालना मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग है। आप इसमें मिट्टी मिलाइए या मिट्टी की जगह कोकोपीट डाल सकते हैं और उसमें खाद डालिए। गोबर की खाद हमने डाली है, हमने इसमें शुगर मिल की खाद भी डाल रखी है।
जैसे हमारे जैसे जो युवा है, आप इतनी कम उम्र में टेरेस गार्डनिंग में अपनी रुचि दिखा रहे हैं, तो जो युवा है उन्हें आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
मैं बस एक ही मैसेज देना चाहता हूँ कि मतलब आज बाज़ार में तो आजकल कुछ स्वादिष्ट मिलता ही नहीं है और युवा तो वैसे भी सब्ज़ी वगैरह ऐसे कहते हैं हमें नहीं खानी, ये नहीं करना, वो क्यों नहीं खानी? क्योंकि बाज़ार में स्वाद तो मिलती ही नहीं। बस आप एक बार ट्राई करके देखिए, अपनी छत पर लगा के देखिए, अगर वो आपको सब्ज़ी स्वाद लगे तो फिर लगाना और मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ आपको स्वाद लगी ही लगेगी, क्योंकि ऐसा स्वाद तो आजकल मिलता ही नहीं कहीं भी।
तो आप अपनी पढ़ाई के साथ ये काम कर रहे हैं तो डेली का आप इसमें कितना टाइम इसके लिए निकालते हैं?
डेली का जैसे मैं रोज़ एक दो घंटा तो लगाता ही लगाता हूँ। अब जैसे पेपर वगैरह चल रहे हैं तो उसमें कम टाइम लगा दिया, लेकिन जो इसकी नॉर्मल केयर है, पानी वगैरह डालना, वो तो डेली करना ही पड़ेगा।
तो जैसे आप इसमें इनके स्ट्रॉबेरी वाला पार्ट आप देखते हैं, इसके अलावा आप इसमें क्या क्या करते हैं?
मैं टेरेस गार्डनिंग में मतलब सब कुछ ट्राई करता हूँ और मैंने फूल भी बहुत टाइप के लगा रखे हैं, हर टाइप के फूल लगा रखे हैं, चाहे कोई भी फूल लीजिए। और सब्जियों में भी सारी सब्जियाँ ट्राई कर रखी हैं, हर एक सब्जी ट्राई करते हैं।
आपकी इतनी कम उम्र है तो इतनी छोटी उम्र में आपके पास ये टेरेस गार्डनिंग में कैसे रुचि आई, कैसे इंटरेस्ट आया कि हमें टेरेस गार्डनिंग करनी चाहिए? जैसे आज आपकी उम्र के जो भी युवा हैं वो खेलने कूदने में ज़्यादा ये दिमाग लगाते हैं या मोबाइल खेल चलाना उसमें, तो इसमें आपका कैसे इंटरेस्ट आया वो थोड़ा बताइए।
तो जैसे रुचि की तो ऐसे बात है कि मेरे घर वाले भी पहले दादाजी हैं और पापा ने भी, ताऊ जी ने भी जब बचपन के थे तब उनने भी खेती तो करी ही है। तो एक जो खून की जो हेरिडिटी होती है वो तो आती है। और फिर हमारी गली में जैसे ज़्यादा बच्चे वगैरह नहीं है खेलने के लिए तो वो तो था ही नहीं। फ़ोन वगैरह मेरे घर वाले चलाने नहीं देते, तो फिर मैं करूँ तो क्या, कुछ तो करना ही होता है। तो फिर ताऊ जी करते थे तो मेरे को बहुत ही इंटरेस्ट आया और अच्छा लगा, तो मैं ताऊ जी के साथ तब से ही करता आ रहा हूँ। और फिर धीरे धीरे इंटरेस्ट डेवलप होता गया और अब ऐसे लगता है अगर मैं टेरेस गार्डनिंग मतलब मेरे गार्डन ना संभाल के जाऊँ या फिर ना देख के जाऊँ तो ऐसे हो जाता है नहीं नहीं यार क्या होएगा, चल देख के आएंगे, देख के आएंगे।
तो कहीं से आपने इसके बारे में ट्रेनिंग वगैरह ली थी या फिर ऐसे ही यहीं पे जो कुछ सीखा यहीं से सीखा है?
नहीं, ट्रेनिंग वगैरह मैंने कहीं से नहीं ली। मेरे ताऊ जी को बहुत ज़्यादा मतलब इन इन्फॉर्मेशन है इस बारे में, उन्हीं से मैं पूछ लेता हूँ। और जैसे सोशल मीडिया वगैरह है उस पर भी मैं इन्फॉर्मेशन ले लेता हूँ। और अब तो मेरे को मतलब काफ़ी कॉन्फिडेंस हो गया है कि मैं किसी भी चीज़ के बारे में, कोई भी सब्जी है उसके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन तो मैं हर सब्जी के बारे में दे ही सकता हूँ।
तो किसान भाइयों, आशा है कि आपको हमारे इस वीडियो से बहुत अच्छी जानकारी मिली होगी और मिलेंगे इसी प्रकार के एक और जानकारी के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय भारत, जय जवान, जय किसान, धन्यवाद।